MAPS IAS ACADEMY में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? सभी लोग बढ़िया होंगे। आज हम जो इसका पार्ट पढ़ने जा रहे हैं, ये कौन सा लेसन है अपना? ये अपना पार्ट तीसरा है, यानी दो पार्ट आप लोग पढ़ चुके हैं। ये पार्ट नंबर आपका कौन सा है? तीसरा है। और ये कौन सा पार्ट है? डिफरेंस not equal, यानी इसमें जो आपका अंतर होगा वो अंतर समान नहीं होगा। तो ये वाला पार्ट पढ़ने जा रहे हैं हम जिसमें अंतर समान नहीं होगा। तो इस सवाल को हम क्या है, दो तरीकों से करेंगे, पहले तरीका और दूसरा तरीका, जो आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप लोग कर सकते हो। तो क्वेश्चन में दिया है आपको ग्यारह संख्याओं का औसत दस दशमलव नौ है। यदि पहली छह संख्याओं का औसत दस दशमलव पाँच है और अंतिम छह संख्याओं का औसत ग्यारह दशमलव चार है तो मध्य संख्या ज्ञात कीजिए, यानी जो आपकी बीच वाली संख्या उसे ज्ञात करना है आप। तो इसे हम कितने तरीकों से करेंगे? इसे हम करेंगे दो तरीकों से। तो पहला तरीका कौन सा? पहला तरीका तो ये है आपका कि प्रथम यानी पहली छह संख्याओं का औसत निकाल लीजिए, यानी टोटल निकाल लीजिए आप। तो फर्स्ट क्या है आपका? फर्स्ट यानी प्रथम प्रथम छह प्रथम छह संख्याओं का योग निकाल लीजिए। प्रथम छह संख्याओं का योग निकाल लीजिए। आप कैसे निकालोगे? औसत दिया है, average आपको दिया है दस दशमलव पाँच गुणे छः कर दोगे। ऐसे ही आप क्या करोगे अंतिम, ऐसे ही आप क्या करोगे कि अंतिम छह संख्याओं का योग निकालोगे। अंतिम छह संख्याओं का योग क्या दिया है आपको? ग्यारह दशमलव चार दिया है और संख्याएं कितनी हैं? छह हैं। अब इन दोनों का कर लो आप लोग टोटल, इन दोनों का आप लोग टोटल कर लेना। छः पंचे तीस, हासिल आई तीन, तो तीन यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आपका एक दशमलव आ जाएगा, और छः एकम छः, तो ऊपर आ गया आपका इनका जो टोटल आ गया कितना आ गया? तिरसठ आ गया। छः चौका चौबीस, चौबीस की चार हासिल आई आपकी दो, छः एकम छः, सात आठ और छः एकम छः, नीचे वाले का आपका क्या आ गया? अड़सठ आ गया। अब इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को आप जोड़ दीजिए। इन दोनों को जोड़ने पर क्या आ रहा है आपका? चार आठ तीन ग्यारह, ग्यारह की एक हासिल आई तो क्या हो गया? तेरह। तो आपको जो बारह संख्याएं टोटल छः नंबर ए और छः नंबर ए, तो कितने हो गए? बारह नंबर। तो बारह नंबर का जो टोटल आ रहा है एक सौ इकतीस दशमलव चार आ रहा है। और ग्यारह संख्याओं का औसत हमें दिया है, ग्यारह संख्याओं का औसत क्या दिया है? दस दशमलव नौ दिया है। तो क्या करोगे आप कि ग्यारह संख्याओं ग्यारह संख्याओं ग्यारह संख्याओं का योग निकालोगे आप, ग्यारह संख्याओं का योग निकालोगे ग्यारह, और average क्या दिया है दस दशमलव नौ। हमने आपको बताया था कि average में अगर संख्या का गुणा कर देते हैं तो टोटल आ जाता है, और टोटल में अगर संख्या का क्या कर देते हैं, भाग कर देते हैं तो क्या आ जाता है, average आ जाता है। तो ये देखिए आप इसमें आप गुणा कर दें ग्यारह ग्यारह निन्यानवे, निन्यानवे की कितनी आ गई आपकी नौ, हासिल आई नौ। अब यहाँ पे क्या है दशमलव है तो यहाँ पे नौ आ जाएगा। अब ग्यारह का भाग जब एक में करोगे तो कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा। अब इसमें से आप कर दो माइनस, चौदह की चार, चार में से नौ चला गया, कितना बचा पाँच। यहाँ पे क्या बचा आपका दस चला गया, एक हासिल आई थी तो एक, यहाँ पे क्या बचा एक। तो जो आपका मध्य का मान आ गया वो कितना आ गया ग्यारह दशमलव पाँच आ गया। ये आपका आ गया मध्य का मान। तो ये तो हो गया हमारा मेथड नंबर एक। ये मेथड नंबर हमारा कौन सा हो गया, ये हो गया हमारा मेथड नंबर पहला। अब देखिए इतना तो आपको लेंदी हो गया है, लेकिन मेथड नंबर दो, दूसरा मेथड नंबर करेंगे वो बिल्कुल आपका इससे शॉर्ट होगा। तो भाई दूसरा वाला देखिए, ये आपका हो गया मेथड नंबर वन। अब मेथड नंबर आप देखिए दूसरा, तो कौन सा है मेथड नंबर है आपका दूसरा। ये मेथड नंबर आप दूसरा देखिए, कह रहा है कि ग्यारह संख्याओं का औसत कितना है, दस है। तो जो आपके ग्यारह नंबर्स हैं इनका टोटल क्या है, यानी average क्या है, दस दशमलव नौ है, दस दशमलव नौ है। और जो प्रथम छः नंबर हैं, यानी जो आपके फर्स्ट सिक्स नंबर हैं, उनका average कितना है, इनका भी क्या करना है आप, उनका कितना है छः नंबर, यानी सिक्स नंबर, जो छः नंबर हैं आपके, तो छः प्रथम छः नंबर का क्या है, प्रथम छः नंबर का है आपका दस दशमलव पाँच। और जो आपके अंतिम छः नंबर हैं, जो अंतिम छः नंबर हैं आपके, उसका क्या है, उसका है आपका ग्यारह दशमलव चार। इतना कर लिया आपने, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे आराम से। तो ग्यारह क्या है, ग्यारह यहाँ पे ग्यारह है ऊपर, टोटल नंबर ग्यारह हो रहा है, नीचे नंबर कितने हो गए बारह हो रहे हैं। अब जब नीचे के नंबर ज़्यादा हो रहे ऊपर के नंबर से, तो क्या होगा, इसमें प्लस होगा, क्या होगा, प्लस होगा। अब देखिए आप कि ये नौ है जो नौ दस दशमलव दस दशमलव नौ और दस दशमलव पाँच, तो नौ जो दस दशमलव नौ है वो दस दशमलव पाँच से कितना अधिक या कम है, यानी ये कितना कम है, ये जो दस दशमलव पाँच है वो नौ दशमलव पाँच से कितना कम है, तो कितना कम है जीरो पॉइंट फोर, क्या है, कम है।
क्या है ये जीरो पॉइंट फोर क्या है, कम है। और ये जो नौ है आपका, ये नौ, ये ग्यारह दशमलव चार से कितना अधिक है, तो कितना अधिक है ग्यारह दशमलव चार। दस से ग्यारह दशमलव चार तक जाना, यानी दस दशमलव नौ से ग्यारह दशमलव चार तक आपको जाना है। तो कितना अधिक है ये आपका जो अधिक है वो जीरो पॉइंट फाइव अधिक है। मिस्टेक नहीं करना है, जीरो पॉइंट कितना फाइव अधिक है। तो यहाँ पे क्या कर देना, प्लस जीरो पॉइंट फाइव कर देना। और दोनों संख्याएं क्या हैं, दोनों संख्याएं छः छः हैं, तो छः हम कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे छः से क्या कर देना है, गुणा कर देना है। छः से क्या कर दिया आपने, गुणा कर दिया। अब दोबारा से देखिए, बिल्कुल यहाँ गलती नहीं करना है आपको। देखिए यहाँ आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करना है, एक ही बार में समझ जाना है सीधे। देखिए जो आपका ये दस दशमलव नौ है वो ग्यारह दशमलव पाँच, दस दशमलव नौ से ग्यारह दशमलव पाँच कितना कम है, कितना कम है, जीरो पॉइंट फोर कम है। और ये जो आपका ग्यारह दशमलव चार दस दशमलव नौ से कितना अधिक है, यहीं देखते हैं कितना अधिक या कम है, तो ये जीरो पॉइंट फाइव, ये क्या है, अधिक है और ये कम है। ये कर लिया आपने। अब जब माइनस के zero point four zero point five से माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा, जीरो पॉइंट सिक्स बचेगा। अब यहाँ आप यहाँ लिख लीजिए, क्या लिखना है, दस दशमलव दस दशमलव नौ प्लस कर दीजिए, प्लस जब यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा आपका zero point one into six, तो क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, इसमें जोड़ दीजिए तो क्या आ गया आपका ग्यारह दशमलव पाँच, ये आ गया आपका आंसर। क्या आ गया आपका आंसर, ग्यारह दशमलव पाँच। ऐसे ही करना है, बिल्कुल सेम। अभी आपको समझाने में वो ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन जब आप इसे रिदम में आ जाएगा ये तो बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, आराम से क्वेश्चन सॉल्व होता जाएगा। तो ऐसे ही आप लोगों को करना है। तो ये वाला नोट कीजिए आप लोग, अगला क्वेश्चन आपको देते हैं। चलिए ये वाला नोट कर लें आराम से, बिल्कुल आराम से करेंगे, ऐसे ही जैसे ये किया है सेम ऐसे ही आराम से करते जाएंगे। मैथ में आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए ऐसे करते हैं। तो आप लोग ये समझ गए होंगे। चलो एक बार और देख लो, एक बार और देख लो। ग्यारह संख्याओं का औसत दिया है दस दशमलव नौ, पहली छह संख्याओं का औसत दिया है दस दशमलव पाँच, अंतिम छह संख्याओं का औसत दिया है ग्यारह दशमलव चार। क्या दिया है, ग्यारह दशमलव चार। अब ये बारह, यहाँ पे टोटल अंक बारह हो रहे हैं, यहाँ पे ग्यारह हो गए। अब जब यहाँ के ज़्यादा अंक हैं तो इसमें प्लस होगा, होगा ना, यहाँ के ज़्यादा अंक हैं तो प्लस होगा, और यहाँ में अगर ज़्यादा अंक होते तो माइनस हो जाता।
तो ये जो नौ दशमलव दस दशमलव नौ है वो आपका ग्यारह दशमलव पाँच से कितना अधिक है, या ये ये मान लीजिए कि जो दस दशमलव पाँच है वो नौ दशमलव दस से कितना कम या अधिक है, तो जीरो पॉइंट चार कम है, यहाँ पे क्या है, कम है। और ये जो दस दशमलव नौ है यानी दस दशमलव नौ से ग्यारह दशमलव चार कितना अधिक या कम है, तो जीरो पॉइंट फाइव अधिक है। और दोनों में दोनों में कौन कौन सा अंक कॉमन आ रहा है, छः कॉमन आ रहा है, तो छः हमने यहाँ पे क्या कर लिया, कॉमन ले लिया। अब यहाँ पे जब माइनस के जीरो पॉइंट फोर और प्लस के जीरो पॉइंट फाइव, इन दोनों में से माइनस करोगे तो क्या बचेगा, जीरो पॉइंट सिक्स बचेगा, जीरो पॉइंट वन बचेगा और छः का भाग कर देंगे, गुणा कर देंगे इसमें तो क्या बचेगा, जीरो पॉइंट सिक्स बचेगा। अब दस दशमलव नौ में जीरो पॉइंट छः यानी जीरो दशमलव छः प्लस कर दोगे तो क्या आ जाएगा, ग्यारह दशमलव पाँच आ जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, बिल्कुल दिक्कत नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देते हैं आपको, सेम बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन देते हैं, आप फटाक से लगाना। चलिए दोस्तों ये वाला क्वेश्चन कीजिए। कह रहा है कि प्रथम तेईस संख्याओं का औसत दो सौ सैंतीस है, पहली संख्या बारह, पहली बारह संख्याओं का औसत दो सौ तैंतालीस है और अंतिम बारह संख्याओं का औसत क्या है, दो सौ चौंतीस है। तो मध्य की संख्या ज्ञात कीजिए, या मध्य की संख्या कह सकता है वो, या मध्य मान भी कह सकता है, कुछ भी कह सकता है आपसे, तो वो आप निकालिए। चलिए आप लोग इसे कर सकते हो, चलिए इसे करें, बिल्कुल सेम है। अब देखिए इसे बिल्कुल डिटेल से आराम से बिल्कुल। वो कह रहा है कि तेईस संख्याएं हैं, तेईस संख्याओं का जो आपका average है वो कितना है, दो सौ सैंतीस है। तेईस संख्याओं का औसत क्या है, दो सौ सैंतीस है। जो प्रथम आपकी बारह हैं यानी जो पहली बारह संख्याएं हैं उनका औसत कितना है, तो पहली बारह संख्याओं का औसत है वो आपका दो सौ तैंतालीस है, दो सौ तैंतालीस है। और जो अंतिम बारह नंबर हैं आपके उनका क्या है, उनका है आपका दो सौ चौंतीस है, दो सौ चौंतीस है। नंबर कहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे ज़्यादा है। कितने हैं यहाँ पे टोटल चौबीस हैं और यहाँ पे तेईस है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे प्लस होगा क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा नंबर है। अब बताइए आपकी दो सौ सैंतीस से दो सौ तैंतालीस कितना अधिक है, दो सौ सैंतीस से दो सौ तैंतालीस कितना अधिक है, तो तीन जोड़ देंगे और तीन और तीन छः, तो यहाँ पे कितना अधिक है, छः अधिक है। यहाँ पे देखिए कैसे, इससे दो सौ सैंतीस से ये दो सौ तैंतालीस कितना अधिक है, छः अधिक है, छः अधिक है ना, हाँ। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, छः कर दिया, प्लस के छः कर दिया। अब यहाँ पे जोड़ देखिए आप, अब नीचे वाले पे देखिए, नीचे वाले पे देखिए आपकी दो सौ सैंतीस दो सौ चौंतीस से कितना अधिक है या कम है, तो कितना कम है ये आपका, ये आपका तीन कम है। कितना कम है, तीन कम है, तीन कम है ना। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, तीन माइनस कर दोगे, तीन क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे। अब यहाँ पे बारह यहाँ पे है, बारह यहाँ पे है, तो बारह या तो हम यहाँ पे ले लेते कि बारह गुणे छः, बारह गुणे तीन, लेकिन यहाँ पे नहीं, सीधे बारह क्या कहाँ ले लिया हमने, बारह सीधे हमने कहाँ ले लिया, बाहर ले लिया, बाहर ले लिया। अब दो सौ सैंतीस तो आपके ए हैं, अब यहाँ देखिए आप दो सौ सैंतीस तो आपके ए हैं, और यहाँ पे क्या लगा है, प्लस का चिन्ह लगा है। अब तीन में से छः में से माइनस के तीन चले जाएंगे तो कितना बचेगा, तीन बचेगा, तीन बचेगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा। अब क्या आ गया आपका दो सौ सैंतीस प्लस बारह जी कितना होता है, छत्तीस होता है, तो छत्तीस आ गया यहाँ पे। अब क्या करोगे आप, अब इन दोनों को जोड़ दीजिए, सात और छः क्या हो जाएगा, तेरह, तेरह की तीन, तेरह की तीन, हासिल आई, हासिल आ गई आपकी एक, तीन और तीन कितना हो गया, छः, छः और एक सात, छः और एक सात। अब यहाँ पे क्या आ गया, दो आ गया, तो क्या आ गया आपका दो सौ तिहत्तर, ये क्या आ गया आपका आंसर आ गया दो सौ तिहत्तर, क्या आ गया आपका आंसर आ गया। ऑप्शन आपका नहीं है दो सौ तिहत्तर, तो यहाँ नन ऑफ these के यहाँ यहाँ पे कर लीजिए आप कौन सा ऑप्शन नंबर दो सौ तिहत्तर, ये वाला होगा आपका आंसर। क्या आ गया दो सौ तिहत्तर, क्या आ गया आंसर आ गया। चलिए आप इसे नोट कीजिए। अब इसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आगे वाले जो भी आपके लिए क्वेश्चन दिए जाएंगे किसी भी क्वेश्चन में आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए क्या किया था, तेईस संख्याओं का औसत दिया था उसको दो सौ सैंतीस, बारह संख्याओं का औसत दिया था दो सौ तैंतालीस और अंतिम बारह संख्याओं का औसत दिया था दो सौ चौंतीस। तो दो सौ सैंतीस दो सौ तैंतालीस से कितना अधिक है या कम है, तो छः अधिक है, तो हमने क्या कर दिया यहाँ पे छः प्लस के लिख दिए। और यहाँ पे जो दो सौ सैंतीस है आपका वो दो सौ चौंतीस से कितना अधिक या कम है, तो तीन कम है, तो तीन हमने यहाँ पे लिख दिया। दोनों में बारह है तो बारह पहले से ही कॉमन ले लिया। अब छः में से तीन जाएंगे तो क्या बचेगा, तीन बचेगा, और बारह का गुणा कर देंगे तो बारह आती क्या हो जाएंगे, छत्तीस हो जाएंगे। और फिर दो सौ सैंतीस और छत्तीस को हमने क्या किया, जोड़ दिया, तो क्या आ गया दो सौ तिहत्तर आ गया। अब चलिए ऐसे ही एक और क्वेश्चन देखिए आप लोग, यहीं पे आपको दिए देता हूँ।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सेम। अब ये आपको करना है, जो आपकी पच्चीस संख्या है, पच्चीस संख्याओं का औसत कितना है, पाँच सौ बानवे है। पच्चीस संख्याओं का औसत पाँच सौ बानवे है और बारह संख्याओं का जो औसत है आपका वो कितना है, वो है आपका पाँच सौ छियानवे है। और जो अंतिम बारह संख्याएं हैं आपका, जो अंतिम आपकी बारह संख्याएं हैं उनका औसत कितना है, उनका औसत है आपका पाँच सौ आठ नौ नवासी है। तो आपको या बीच की संख्या निकालिए, या यहाँ से वो पूछ सकता है या तो बीच की संख्या निकालिए, या हम आपसे कह देते हैं कि तेरहवीं संख्या निकालिए। कौन सी, तेरहवीं संख्या, या आप तेरहवीं संख्या क्या कीजिए, ज्ञात कीजिए। चलिए ये वाला कीजिए। पच्चीस का औसत आपको दिया है पाँच सौ बानवे है और बारह का औसत दिया है क्या है, पाँच सौ छियानवे है, और अंतिम बारह संख्याओं का औसत कितना है, पाँच सौ नवासी है। तो आपको ये करना, तेरहवीं संख्या निकालनी है, तो तेरहवीं संख्या आप लोग निकाल सकते हैं आराम से। चलो इसे करो, बढ़िया क्वेश्चन है। इसके बाद आप धीमे धीमे करते जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो इसे करें आप लोग। और दोस्तों देखो, क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। देखो इतनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो आप लोग इतना तो कर ही सकते हो कि जो आपके पास व्हाट्सअप फेसबुक ग्रुप है उसमें शेयर तो कर ही सकते हो। तो क्या करना है, इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। अब आइए इसे भी देखते हैं, बेहतरीन तरीके से इसे भी देखते हैं। देखिए यहाँ क्या कर रहा है वो, ये बारह और बारह, बारह दूनी कितने हो गए आपके, दोनों चौबीस हो गए। तो ऊपर वाला क्या है, नीचे वाले से अधिक है, ऊपर वाला नीचे वाले से अधिक है, तो यहाँ क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। अब ये जो कम होते थे पहले, ये अधिक होते थे, अब ये ऊपर वाला अधिक है, या ऐसा कह लीजिए कि ये जो कम होते थे पहले, ये अब ये क्या है, कम है, पहले अधिक होते थे अब कम है, तो माइनस कर देंगे। ऐसे ही ध्यान, ऐसे ज़्यादा ध्यान रख सकते हैं कि पहले ये नीचे वाले अधिक होते थे, अब ये नीचे वाले कम है तो माइनस कर देंगे, अधिक होते थे तो प्लस कर देते थे। अब यहाँ देखिए आप पाँच सौ बानवे पाँच सौ छियानवे, यानी पाँच सौ बानवे से पाँच सौ छियानवे कितना अधिक है, प्लस चार, प्लस चार कर देंगे तो पाँच सौ छियानवे आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, कह दो आ जाएगा। ऐसे ही आप क्या करोगे, जो पाँच सौ बानवे है वो पाँच सौ नवासी से कितना, यानी पाँच सौ बानवे से पाँच सौ नवासी कितना अधिक है या कितना कम है, तो कितना कम है, माइनस के तीन कम है। तो यहाँ क्या करोगे, माइनस लगाओगे, पहले प्लस के चार माइनस के तीन इंटू दोनों ये क्या है, बराबर है, बराबर है तो बारह कर दोगे, बारह कर दोगे।
अब यहाँ लिख लोगे आप, क्या कर दोगे, पाँच सौ बानवे, पाँच सौ बानवे आपने क्या किया, लिख लिया, पाँच सौ बानवे आपने लिख लिया। अब यहाँ चार में से तीन माइनस हो जाएंगे तो कितना बचेगा, चार में से तीन चले जाएंगे तो क्या बचेगा, एक बचेगा, वो भी किसका, माइनस का, माइनस कर देंगे बारह, और बारह क्या है, गुणा में है, तो इसका गुणा कर देंगे एक में। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, पाँच सौ बानवे माइनस बारह, पाँच सौ बानवे से मैं इसे बारह माइनस कर दूँ, क्या आ जाएगा, जीरो आठ और पाँच। ये आ गई आपकी तेरहवीं संख्या। क्या आ गई ये आपकी तेरहवीं संख्या आ गई। किसी को कोई दिक्कत, कहीं भी दिक्कत हो कमेंट करके बता देना, कल आपको उसकी जो भी दिक्कत होगी उसका सॉल्यूशन आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ तक कर लिया आप लोगों ने। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ तक आप लोगों ने कर लिए होंगे, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। इससे आपका क्या हो गया होगा, इससे आपका बेस तैयार हो गया होगा। और बेस तैयार करेंगे, जितना कहोगे उतना बेस तैयार करा देंगे, कभी नहीं भूलोगे। चलिए दोस्तों ये अगला क्वेश्चन कीजिए। उनतीस संख्याओं का औसत पच्चीस सौ छियासी है। यदि पहली चौदह संख्याओं का औसत पच्चीस सौ नवासी है और अंतिम चौदह संख्याओं का औसत है जो पच्चीस सौ चौरासी है, तो पंद्रहवीं संख्या क्या करना है आपको, ज्ञात करना है। ऑप्शन एक दिया है आपको पच्चीस सौ पचहत्तर, पच्चीस सौ सत्तर, पच्चीस सौ नब्बे और पच्चीस सौ बहत्तर। अब आप लोग इसमें से ऑप्शन से उठा के करें या सीधे आपको जो बताया उससे करें, तो आप लोग आराम से कर सकते हो। तो करें, पहले इसे आप लोग करें। देखो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि जो क्वेश्चन आप ट्राई करते हो और फिर उस क्वेश्चन में अगर आपकी कहीं गलती हो जाती है और उसके बाद जो आपको बोर्ड पर सॉल्यूशन दिया जाता है, तो जो सॉल्यूशन आपको दिया जाता है, ये क्वेश्चन अगर आपने पहले गलत कर दिया होगा और फिर बाद में आपने इसका सॉल्यूशन सही तरीके से देख लिया, तो आप ये क्वेश्चन, ये मानिए आपकी गारंटी है, ये वाला क्वेश्चन आप कहीं भी मिस्टेक नहीं करेंगे। ये नियम होता है कि जो पहले हमसे गलतियां हो जाती हैं बाद में हम उसको इतने अच्छे तरीके से करते हैं कि वो वाली गलतियां हमसे फिर हो नहीं सकती हैं। इसलिए आप इसे पहले ट्राई ज़रूर किया कीजिए। फिर आपके जो ट्राई करने के बाद अगर आपकी कहीं मिस्टेक होती है तो वो मिस्टेक आप अगला क्वेश्चन करने जाओगे जब, तो वो क्वेश्चन वो मिस्टेक आपसे नहीं होगी। तो ऐसे ही आप पहले ये ट्राई करके देखिए, इसके बाद हम आपको अगला क्वेश्चन देंगे। अगर आपकी यहाँ मिस्टेक हो जाती है तो अगले क्वेश्चन में आपको बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं होगी। तो इसको एक बार आप लोग ट्राई कीजिए। देखिए वो क्या कह रहा है कि उनतीस संख्याओं का औसत दिया है, तो उनतीस संख्याएं हैं आपकी, कितने नंबर हैं आपके, उनतीस नंबर हैं। उनतीस नंबर का जो आपको average दिया है पच्चीस सौ छियासी दिया है, पच्चीस सौ छियासी दिया है।
प्रथम जो आपके चौदह नंबर हैं, तो प्रथम चौदह नंबर का जो average दिया है आपको कितना दिया है देखिए पच्चीस सौ नवासी। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे कितना है, पच्चीस सौ नवासी है। और जो आपके अंतिम चौदह नंबर है उनका average कितना दिया है, उनका average दिया है जो लास्ट के आपके चौदह नंबर हैं अंतिम, उनका average आपको दिया है कितना है, पच्चीस चौरासी, पच्चीस चौरासी है। अब क्या करना है, देखो यहाँ पे चौदह और चौदह कितने हो गए, अट्ठाईस, अट्ठाईस हो रहे हैं। अट्ठाईस क्या है, उनतीस से कम है, तो यहाँ पे माइनस लगा देना। जितने अगर यहाँ पे तीस होते तो यहाँ पे प्लस लगा देते, और यहाँ पे कम है तो क्या कर दिया, माइनस लगा दिया। अब ये देखिए आपकी पच्चीस सौ छियासी से पच्चीस सौ नवासी कितना अधिक है या कम है, तो कितना अधिक है ये देखिए कितना अधिक है, छः और तीन नौ, यानी कितना अधिक है, प्लस के तीन अधिक है। यहाँ पे आप कोष्टक लगाओगे और क्या कर दोगे, तीन लिख दोगे। अब यहाँ देखिए आपकी जो छियासी है वो चौरासी से कितना, पच्चीस पच्चीस तो सेम ही है, तो जो छियासी है आपका वो चौरासी से कितना अधिक या कम है, तो ये तो भाई दो कम है, कितना कम है, दो कम है, तो यहाँ पे दो माइनस कर देना आप। और दोनों में कितनी कितनी संख्या है, चौदह यहाँ पे है, चौदह यहाँ पे है, तो चौदह और चौदह कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे कितना आ गया, चौदह आ गया। अब टोटल क्या करोगे आप, टोटल यहाँ पे लिखोगे कैसे, देखो पच्चीस सौ चौरासी तो आपने लिख लिए, पच्चीस सौ छियासी लिख लिए ना ऊपर वाले। अब जब दो में से तीन में से दो माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा, एक बचेगा, और जब प्लस का एक बचेगा बाहर माइनस है तो क्या आ जाएगा, माइनस का एक आ जाएगा। इंटू कितना है, चौदह है। अब क्या करोगे आप, चौदह इसमें से माइनस कर दोगे तो पच्चीस सौ छियासी में से माइनस क्या करना है आपको, चौदह करना है। कितना आ गया आपका, यहाँ छः में से चार जाएगा कितना बचेगा, दो बचेगा, और आठ में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, सात बचेगा, और यहाँ पे कितना बचेगा, दो और पाँच, पच्चीस बचेगा। ये कितना आ गया आपका, पच्चीस सौ बहत्तर क्या आ गया आंसर। ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी, ये आपका आ गया आंसर। अब अगर हाँ यहाँ पे कहीं किसी की कोई मिस्टेक हो गई हो और सॉल्यूशन देख के आपने मिस्टेक आपने सुधार ली हो, तो अब अगला क्वेश्चन देने जा रहे हैं, वो क्वेश्चन आप करके देखना, अगर मिस्टेक बिल्कुल नहीं होगी, मिस्टेक का कोई सवाल ही नहीं बनता है। अब आपसे मिस्टेक नहीं होगी, अगर आपने ट्राई किया है और गलती हुई है तो अब मिस्टेक नहीं होने वाली। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं होगी। चलिए दोस्तों ये वाला क्वेश्चन करें, बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं करना है आपको। तेरह क्रमागत वर्षों में एक कंपनी का जो राजस्व है राजस्व है वो कितना है, सत्तर लाख रुपए है। यदि प्रथम सात वर्षों का जो पैंसठ लाख रुपए राजस्व है और अंतिम सात वर्षों का सतहत्तर लाख है, तो सातवें वर्ष का राजस्व आपको ज्ञात करना है। चलो आप लोग कर सकते हो, सातवें वर्ष का ज्ञात करना है, आप लोग कर सकते हैं आराम से।
इसे ट्राई करो, कहीं भी आपसे मिस्टेक नहीं होगी। अगर आपने पहले वाला क्वेश्चन किया है तो इसमें मिस्टेक आपसे नहीं होने वाली है, इसमें आपसे कहीं भी मिस्टेक नहीं होगी अगर आपने पहले वाला क्वेश्चन किया है और आपसे मिस्टेक हुई है या नहीं हुई है तो इसमें मिस्टेक नहीं होने वाली। अब देखिए आपने कर लिया होगा, सबका आ गया होगा आंसर। तेरह क्रमागत वर्षों में एक कंपनी का राजस्व कितना है? जो आपके तेरह क्रमागत वर्ष हैं उनमें आपका जो राजस्व है वो सत्तर लाख है। कितना है? सत्तर लाख है। सीधे लाख में लिख देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यदि प्रथम सात वर्ष हैं, जो आपके प्रथम सात वर्ष हैं, प्रथम सात वर्ष का कितना है? प्रथम सात वर्ष का है आपका पैंसठ। प्रथम सात वर्ष का कितना है? प्रथम सात वर्ष का है आपका पैंसठ। और अंतिम सात वर्ष हैं, जो आपके अंतिम सात वर्ष हैं उनका कितना है? अंतिम सात वर्ष का आपका सतहत्तर लाख है। इसका पैंसठ लाख है, इसका सतहत्तर लाख है। और ये दोनों कितने हो रहे हैं? सात दूनी चौदह, यानी तेरह से चौदह अधिक है। यहाँ पे क्या कर दोगे? सत्तर लाख में प्लस लगा दोगे। अब सत्तर से पैंसठ कितना अधिक या कम है? तो ये तो भैया पाँच कम है। और सत्तर से सतहत्तर कितना अधिक है? अधिक है या कम है? तो कितना अधिक है? ये भैया सात अधिक है। तो क्या करोगे आप? सेवन माइनस के फाइव इंटू दोनों कॉमन है आपके, कितने हैं? चौदह, चौदह कॉमन है आपके। तो कितना है आपका यहाँ पे? चौदह है। कितना है आपका? चौदह है। पाँच में से सात में से पाँच जाएंगे तो कितना बचेगा आपका? दो बचेगा। तो सत्तर लाख तो आपके ए हैं, ये कितने हैं? सत्तर लाख ये हैं। और यहाँ पे क्या बचेगा? प्लस के दो बचेगा, इंटू आप चौदह कर दोगे, चौदह दूनी कितना हो जाएगा आपका? अट्ठाईस हो जाएगा। तो सत्तर प्लस चौदह दूनी अट्ठाईस, अरे नहीं गुरु यहाँ पे सात है, चौदह नहीं है। यहाँ पे यहाँ पे आपका सात है, यहाँ पे भी सात, और यहाँ पे सात दूनी कितना हो जाएगा? चौदह हो जाएगा। तो बराबर में क्या आ जाएगा आपका? चौरासी आ जाएगा, यानी चौरासी लाख रुपए। कितना आ गया? चौरासी लाख रुपए। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर। देखिए अब इसमें कोई मिस्टेक तो नहीं हुई है, बिल्कुल आराम से आ गया। आ गया कि नहीं आ गया? कहीं भी मिस्टेक नहीं होगी। अब आप जो average के सवाल कर, करोगे उसमें कहीं भी मिस्टेक नहीं होगी, आप बिल्कुल ना घबराएं, बढ़िया पढ़ाया जाएगा। यहाँ से लेके आप कम से कांस्टेबल से लगा के आपको सी डी एस तक के क्वेश्चन कराए जाएंगे, इसमें कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल मस्त तरीके से पढ़ाया जाएगा। आपके जो कांस्टेबल है, यानी जो कांस्टेबल से लेकर आपके कांस्टेबल से लेकर आपके जो कैट लेवल का क्वेश्चन होता है, कैट कैट लेवल तक के आपको क्वेश्चन कराए जाएंगे। आपका लेवल ये होगा, जीरो से लेके आपका हीरो तक होगा, जीरो से लेके हीरो तक के सवाल आपको करा दिए जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हर तरह के सवाल करा दिए जाएंगे। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर। चलिए छठवां क्वेश्चन देखिए, उनतालीस संख्याओं का औसत कितना है, तेईस सौ संतावन है। यदि पहली उन्नीस संख्याओं का औसत तेईस सौ सड़सठ है और अंतिम उन्नीस संख्याओं का औसत तेईस सौ अड़तालीस है तो बीसवीं यानी ट्वेंटीवा संख्या ज्ञात करना है आपको। तो आप लोग कर सकते हो आराम से। तो करें इसे। उनतालीस संख्याओं का औसत आपको दिया है कितना है, तेईस सौ संतावन है। यदि पहली उन्नीस संख्याओं का औसत तेईस सौ सड़सठ है और अंतिम उन्नीस संख्याओं का औसत तेईस सौ अड़तालीस है तो बीसवीं संख्या आपको क्या करनी है, ज्ञात करनी है। आइए दोस्तों देखते हैं इसे। उनतालीस संख्याएं दी हैं आपकी, उनतालीस संख्याओं का जो आपको average दिया है वो कितना दिया है, वो आपको तेईस सौ संतावन दिया है। और जो प्रथम आपकी उन्नीस संख्याएं हैं उनका average आपको पता कितना दिया है, तेईस सौ सड़सठ दिया है। और जो आपकी अंतिम उन्नीस संख्याएं हैं उनका average कितना दिया है आपको, तेईस सौ अड़तालीस दिया है। कितना दिया है, तेईस सौ अड़तालीस दिया है। उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस दूनी कितनी हो रही है आपकी, अड़तीस। इससे अड़तीस, इससे क्या है, कम है, कम है तो यहाँ पे क्या कर दोगे आप, इससे क्या है, कम है तो यहाँ पे क्या कर दोगे आप, माइनस कर दोगे। जहाँ पे कम होता है वहाँ क्या करते हैं, माइनस करते हैं। ये अगर यहाँ पे क्या होता, बीस बीस दूनी चालीस होता, बीस और बीस दूनी चालीस होता तो क्या करते आप, इसमें इसमें अपन जोड़ देते। और ये उनतालीस है और अड़तीस है, यानी उन्नीस दूनी अड़तीस, उनतालीस से कम है। अगर उनतालीस से ज़्यादा होता तो प्लस कर देते, उनतालीस से कम है तो क्या कर दिया, माइनस कर दिया। अब देखिए आप, जो आपका तेईस सौ संतावन है वो तेईस सौ सड़सठ, ये तेईस सौ संतावन से तेईस सौ सड़सठ कितना अधिक है या कम है, तो यहाँ पे क्या है, दस अधिक है। दस क्या है आपका, अधिक है। अब यहाँ पे नीचे आइए, ये अड़तालीस है जो अड़तालीस संतावन से कितना अधिक है या कम है, कितना अधिक है या कम है, तो देखिए अब अड़तालीस में दो जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे, पचास, और पचास में सात जोड़ दोगे तो कितने हो जाएंगे? सात, यानी टोटल कितने हो गए? नौ। तो कितना कम है? नौ कम है। तो दस में से आप क्या कर दोगे? नौ माइनस कर दोगे। और दोनों में क्या कॉमन है? दोनों में उन्नीस कॉमन है, यानी उन्नीस दोनों जगह पे आ रहा है, इसलिए उन्नीस क्या कर लिया हमने? कॉमन ले लिया। अब देखिए, अब यहाँ से लिख लेते हैं, पहले क्या लिख लेंगे? तेईस और सत्तावन, तेईस सत्तावन लिख लिए। अब दस में से एक, यानी दस में से जब नौ माइनस हो जाएंगे कितना बचेगा? एक बचेगा। और जब एक प्लस का बचेगा लेकिन बाहर क्या है? माइनस है, तो किसका हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। तो वन इंटू नाइन्टी, जब वन इंटू नाइनटीन कर दोगे तो क्या कर दोगे? तेईस सौ में से तेईस सौ संतावन में से क्या कर दोगे? उन्नीस माइनस कर दोगे। उन्नीस माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा? सत्रह, सत्रह में से नौ गए आठ बचे, यहाँ पे एक हासिल आएगी तो एक प्लस कर दोगे इसमें। जब एक प्लस कर दोगे तो दो हो जाएगा, पाँच में से दो जाएगा तीन बचेगा, तीन यहाँ पे बचेगा, दो यहाँ पे बचेगा। कितना आ गया आपका? दो सौ अड़तीस। दो सौ अड़तीस क्या आ गया आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी ये आ गया आपका आंसर। देखिए अब बिल्कुल आपको सरल लगने लगे होंगे क्वेश्चन, धीमे धीमे और सरल लगेंगे। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाओगे, एक्सरसाइजें करोगे, किताबों से उठा के सवाल करोगे, और सरल लगेंगे। चलिए अगला देखिए। चलिए दोस्तों ये वाला क्वेश्चन करें। सातवां क्वेश्चन है आपका, पैंतीस संख्याओं का औसत कितना है? चार हज़ार तीन सौ इक्कीस है। यदि पहली अठारह संख्याओं का औसत चार हज़ार चार हज़ार तीन सौ तैंतीस है और अंतिम अठारह संख्याओं का औसत जो आपका दिया है वो दिया है कि चार हज़ार तीन सौ नौ है, तो अठारहवीं संख्या आपको क्या करनी है? ज्ञात करनी है। तो अठारहवीं संख्या आप लोग ज्ञात कर सकते हैं, तो आप लोग इसे करें। बहुत अच्छे अच्छे सवाल हैं, आप लोग इसे जितना भी हो सके उतना करते जाएं, जितना रिवीजन होगा आपका उतनी ही आपकी नींव मजबूत हो जाएगी। जैसे आप घर देखते हैं, घर पे जितनी ज़्यादा तलाई करते हैं लोग उतना ही सीमेंट क्या होता जाता है, सीमेंट अपना वो वाइट कलर का होता जाता है, यानी वो पकता जाता है। ऐसे ही आप जितना रिवीजन करेंगे उतनी ही आपकी नींव मजबूत होती जाएगी। जैसे सीमेंट में पहले नींव डालते हैं तो नींव को क्या करते हैं अपन, सीमेंट में पिलर की क्या करते हैं, तलाई करते हैं, लेंटर की तलाई करते हैं, पानी भर देते हैं, चारों तरफ से डाल देते हैं, उसमें पानी भरा रहता है। ऐसे ही आप क्या करते हैं, डेली रिवीजन करना है। डेली रिवीजन करोगे तो ये आपको अच्छे से याद हो जाएंगे, वो हर चीज़ रिलेटेड होती है। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, डेली रिवीजन करना है और जितना आपको यहाँ करा दिया जाता है वो आपको घर पे जाके रिवाइज एक बार करना है। तो देखिए क्या कह रहा है कि पैंतीस संख्याएं हैं आपकी, पैंतीस संख्याओं का जो average दिया है चार हज़ार तीन सौ इक्कीस है और जो आपकी प्रथम अठारह संख्या है उनका average आपको दिया है, क्या दिया है, चार हज़ार तीन सौ तैंतीस। और जो अंतिम अठारह संख्या है उनका आपको average दिया है, कितना दिया है, चार हज़ार तीन सौ नौ।
अठारह और अठारह कितनी हो गई, छत्तीस। अब पैंतीस से छत्तीस क्या है, अधिक है, तो क्या करोगे, प्लस। अब इक्कीस से तैंतीस कितना अधिक है, बारह अधिक है, तो क्या कर दोगे यहाँ पे, बारह कर दोगे। और इक्कीस से जो आपका तैंतालीस सौ नौ यानी तैंतालीस सौ इक्कीस से तैंतालीस सौ नौ कितना कम है, कितना कम है, माइनस के बारह कम है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस के बारह हो जाएगा। और कॉमन क्या लेना है, दोनों में आठ अठारह अठारह है तो दोनों में से अठारह आ जाएगा आपका। अब बारह में से बारह जाएंगे तो क्या बचेगा, शून्य, तो क्या आ जाएगा आपका तैंतालीस सौ इक्कीस बराबर, यहाँ पे आप प्लस करोगे प्लस जीरो, तो क्या आ जाएगा आपका आंसर तैंतालीस इक्कीस, यानी तैंता चार हजार तीन सौ इक्कीस, ऑप्शन नंबर सी आ गया आंसर। चलिए इसे नोट करें, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभी ऐसे भी क्वेश्चन करेंगे कि अभी अंतर समान रहता था, फिर वहां पे क्या होगा, अंतर समान नहीं होगा। जैसे अभी यहाँ पे क्या है, जैसे आपको अंतर समान रहता था, अब अंतर समान नहीं रहेगा। जैसे यहाँ पे आपको अठारह दिया है तो ऐसा भी कर सकता है कि यहाँ पे आपको बारह दे दे और यहाँ पे आपको सोलह दे दे, तो यहाँ पे अंतर थोड़ी ना अलग अलग है अंतर। तो क्या करोगे, इसमें बारह दिया है आपको तो पहले इसमें बारह का गुणा कर दोगे, सोलह दिया है आपको तो फिर इसमें सोलह का गुणा कर दोगे, और ये अठारह कॉमन नहीं लोगे, फिर फिर ऐसा करोगे आप, समझ रहे। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो लो दोस्तों, तो आपसे जैसी बात की थी वैसा ही क्वेश्चन आगे आ गया है आपका। आठवां क्वेश्चन है कि उनतीस संख्याओं का औसत सत्ताईस सौ बासठ है, यदि पहली अठारह संख्याओं का औसत सत्ताईस सौ पैंसठ है और अंतिम बारह संख्याओं का औसत सत्ताईस सौ अंठावन है, तो अठारहवीं संख्या क्या करना है आपको, ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों, अभी तक आपको ये जो पहले संख्याएं दी जाती थी, पहली संख्याएं सेम दी जाती थी। जैसे यहाँ पे अठारह है तो यहाँ पे भी अठारह दिया जाता था, यहाँ पे बारह है तो यहाँ पे भी बारह दिया जाता था, लेकिन अब अलग है। क्या है कि प्रथम अठारह प्रथम अठारह संख्याएं तो दे रहा है वो, और अंतिम दे रहा है वो अंतिम बारह संख्याएं दे रहा है। तो पहला क्वेश्चन हम कराते हैं, फिर इसके बाद आप लोग करेंगे जितने भी क्वेश्चन होंगे। उनतीस उनतीस का औसत दिया है उसने, कितना दिया है, सत्ताईस सौ बासठ, कोई बड़ी बात नहीं है, कर लेंगे आप लोग। और अठारह संख्याओं का जो average दिया है वो कितना दिया है आपका, सत्ताईस सौ पैंसठ, सत्ताईस सौ पैंसठ। और जो आपकी लास्ट की बारह संख्याएं हैं उनका औसत आपको दिया है, कितना दिया है, सत्ताईस सौ अंठावन, सत्ताईस सौ कितना दिया है आपको, अंठावन दिया है। अब देखिए इन दोनों को टोटल कीजिए, इन दोनों को टोटल करने पे कितना आ रहा है, तीस। तीस क्या है, इससे उनतीस से अधिक है, तीस क्या है, उनतीस से अधिक है। जब तीस उनतीस से अधिक है तो यहाँ पे क्या करोगे, प्लस करोगे।
अब देखिए यहाँ पे बासठ है, सत्ताईस सौ बासठ से सत्ताईस सौ पैंसठ, यानी सत्ताईस सौ पैंसठ सत्ताईस सौ बासठ से कितना अधिक है, कितना अधिक है यहाँ पे तीन अधिक है, तीन अधिक है, तीन कितना अधिक है, तीन अधिक है। और संख्याएं कितनी, अठारह है। अभी तक हम संख्याएं नहीं लेते थे क्योंकि यहाँ पे संख्याएं सेम होती थी तो कॉमन आ जाती थी। अब यहाँ पे हम संख्याएं लेंगे, कितनी लेंगे, अठारह, अठारह संख्याएं, अठारह संख्याएं और टोटल अंतर कितने का है, तीन का है। अब इसके बाद आप नीचे देखिए, नीचे जो अंठावन है वो बासठ से कितना कम या अधिक है, कितना कम है, अधिक है, कितना कम है, चार कम है। तो क्या कर दोगे, माइनस के चार कर दोगे, लेकिन कितनी संख्याएं हैं, बारह, तो चार गुणे बारह आ गया। अब यहाँ क्या करते थे आप लोग, आप लोग जितना average आपको दिया रहता था यहाँ पे लिख लेते थे, कितना आ गया सत्ताईस बासठ, ये आप लिख लेते थे। इसके बाद क्या करते थे, इसके बाद आप प्लस थे तो आप प्लस का चिन्ह सेम लगा देते थे, कोई टेंशन नहीं। अब इसका अठारह का तीन में गुणा करो, कितना आ जाएगा, चौवन, अठारह आती चौवन, और बारह चौको कितना होता है, अड़तालीस, माइनस के क्या कर दोगे, अड़तालीस कर दोगे। अब चलो आगे देखते हैं, सत्ताईस सौ बासठ, चौवन में से अड़तालीस आप क्या करोगे, माइनस करोगे, चार के माने चौदह, चौदह में से आठ चले जाएंगे, कितना बचेगा, छः। तो छः कि, किसके बच रहे हैं, प्लस के बच रहे हैं, तो यहाँ पे प्लस आएगा। तो बहत्तर में सत्ताईस सौ बहत्तर में छः आप जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ अड़सठ। ये क्या आ गया आपका आंसर। कोई प्रॉब्लम यानी दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। कौन सा ऑप्शन, डी आंसर। पहले हमें जो पहली संख्याएं दी रहती थी यानी प्रथम और अंतिम, ये दोनों क्या दी रहती थी, सेम दी रहती थी। तो सेम दी रहती थी पहले तो हम कॉमन ले लेते थे, डायरेक्ट जो दिया रहता था कॉमन ले लेते थे। इसमें सेम नहीं दी थी तो हमने क्या किया, दोनों संख्याएं ले ली। लेकिन उनतीस से तीस अधिक है तो प्लस आ जाएगा, अगर उनतीस से यहाँ पे कोई अट्ठाईस होता तो माइनस कर देते। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आइए दोस्तों, ये नौवां क्वेश्चन है हमारा। बारह संख्याओं का औसत बयालीस है, अंतिम पांच संख्याओं का औसत चालीस है और पहली चार संख्याओं का औसत है जो चवालीस है। छठी संख्या पांचवी संख्या से छह कम है और सातवीं संख्या से पांच कम है। पांचवी संख्या और सातवीं संख्या का औसत ज्ञात करें। ऑप्शन नंबर ए आपको दिया है चवालीस, बी दिया है चवालीस दशमलव पाँच, सी दिया है तैंतालीस और डी दिया है बयालीस। इसमें से आपको निकालना है कि कौन सा आपका आंसर होगा और कौन सा नहीं होगा। तो आप लोग कर सकते हैं। फिर से एक बार सब क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूं आप लोगों को। बारह संख्याओं का औसत बयालीस है, अंतिम पांच संख्याओं का औसत चालीस है और पहली चार संख्याओं का औसत चवालीस है और छठी संख्या पांचवी संख्या से छः कम है और सातवीं संख्या से पाँच कम है। पांचवी संख्या सातवीं संख्या का औसत ज्ञात कीजिए। चलिए दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। इसके बाद ऐसा ही क्वेश्चन हम कल करेंगे, इसके बाद जितने भी क्वेश्चन करेंगे कल करेंगे। तो ये वाला क्वेश्चन देखिए आप लोग, बारह संख्याओं का औसत कितना है? जो आपके टोटल बारह नंबर हैं, बारह संख्याओं का औसत आपको दिया है कितना है? बयालीस है। अंतिम पांच संख्याओं का औसत चालीस है। जो अंतिम आपकी पांच संख्याएं हैं, कितनी? पांच संख्याएं हैं। अंतिम पांच संख्याओं का average जो है वो कितना है? चालीस है। और पहली चार संख्याओं का औसत चवालीस है। जो फर्स्ट नंबर चार नंबर है आपका, उसका औसत कितना है? चवालीस है। कितनी हो रही है? पाँच और चार नौ। नौ के बाद पांचवी संख्या है आपके पास, छठी संख्या है आपके पास और सातवीं संख्या है आपके पास। यहाँ पे क्या हो रहा है? नौ हो रहे हैं। नंबर कितने हो रहे हैं? नौ नंबर। इससे क्या है? इससे तो भैया ये कम है, यहाँ से कितने हैं? कम है, लेकिन तीन नंबर हमें और दिए हैं, कौन से? छः, सात और आठ दिए हैं। तो क्या करना है यहाँ पे कर दोगे आप माइनस, माइनस कर दिया आपने। अब वो क्या कह रहा है कि बयालीस, पांच संख्या है, बयालीस, चालीस से बयालीस कितना कम है? दो कम है। यहाँ पे कितना कम है? दो अधिक है। पहले में दो कम है और अंतिम में दो क्या है आपका? अधिक है। पहले में दो क्या है? कम है। तो पहले में नंबर कितने हैं आपके? पांच नंबर हैं। माइनस के फाइव इंटू टू, ये वाला टू यानी माइनस पहले आ गया, और नीचे वाले में क्या लेना है? प्लस का है, तो प्लस के फोर इंटू टू, प्लस के फोर इंटू टू। अब क्या करोगे? बयालीस यहाँ पे लिख लोगे, बयालीस आप यहाँ पे लिख लेते थे। अब पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस कितने माइनस के, चार दूनी आठ किसके? प्लस के। अब जब माइनस प्लस और माइनस इसमें से घटेगा तो कितने बचेंगे? इसमें से माइनस के दो बचेंगे। क्या बचे? माइनस के दो। माइनस यहाँ पे, माइनस यहाँ पे, यहाँ आएगा तो क्या हो जाएगा? प्लस के, यहाँ आएगा तो क्या हो जाएगा? प्लस के दो बटे कितना हो जाएगा? यहाँ पे कितने नंबर हैं आपके? यहाँ पे आपके पाँच और चार नौ नंबर हैं। कितने नंबर बच रहे हैं आपके? तीन नंबर बच रहे हैं। तीन नंबर आपके और बच रहे हैं, बच रहे हैं ना? तीन नंबर आपने यहाँ पे लिख दिए। अब इसका जब आप बड़ा करोगे इसको, तो चार तिया बारह, तीन दूनी छः और दो आठ, चार तिया बारह, कितने आ गए एक सौ अट्ठाईस बटे तीन आ गए, एक सौ अट्ठाईस बटे तीन आ गया आपका। अब यहाँ तक तो आपका क्वेश्चन हो गया खत्म। अब इसके आगे आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है कि छठी संख्या पांचवी संख्या से छः कम है। तो पहले आप लिख लीजिए, ये आपकी पांचवी संख्या है, ये आपकी छठवीं संख्या है और ये आपकी सातवीं संख्या है। ये हो गई आपकी तीनों संख्याएं। तो वो क्या कह रहा है कि जो छठी संख्या है पांचवी संख्या से छः कम है, यानी जो आपकी ये छठी संख्या है ये पांचवी संख्या से कितना कम है, ये छठी संख्या पांचवी संख्या से कितना कम है, छठी संख्या पांचवी संख्या से पांचवी संख्या से छः कम है, यानी ये छः कम है। जो आपकी छठी संख्या है पांचवी संख्या से छः कम है। अगर अपने यहाँ पे x मान लोगे, यहाँ पे अगर x मान लोगे तो यहाँ पे क्या मान लोगे, x plus six मान सकते हैं। ये आपकी पांचवी संख्या है और छठवीं संख्या है, तो छठी संख्या है वो पांचवी संख्या से क्या कह रहा है कि जो छठी संख्या पांचवी संख्या से, यहाँ गलती होती है, जो छठी संख्या पांचवी संख्या से, यानी पांचवी संख्या से कितना कम है, छः कम है, यानी छः प्लस कर दोगे तो चीज कम हो जाएगी। और सातवीं संख्या से पांच कम है, और जो ये है ये सातवीं संख्या से पांच कम है, x plus five कर दोगे तो देखिए इससे ये पांच कम है, पांच इससे ये पांच कम है, और इससे ये कितनी कम है, छः कम है। तीनों संख्याएं आ गई। अब इन तीनों को क्या करोगे आप जोड़ दोगे, तो x plus six, x और x plus five. जब इन तीनों को जोड़ लोगे तो तीन संख्याएं ये भी तो हैं, जब इसमें आप तीन का भाग दोगे तभी तो आपका टोटल ये तीन संख्याएं आएंगी लास्ट वाली, क्योंकि ये average है तीनों का। तो बराबर क्या करोगे एक सौ अट्ठाईस बटे तीन, और संख्याएं कितनी हैं एक दो तीन, तो तीन का क्या कर दोगे गुणा कर दोगे, तीन से तीन कट जाएगा, एक दो तीन, यानी थ्री एक्स प्लस छः और पाँच ग्यारह बराबर एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस आ गया। अब थ्री एक्स ये ग्यारह उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा सात एक सात। अब x बराबर क्या करोगे, तीन से इसे काट दोगे, तीन से इसे काटोगे तीन का नौ, कितने बार जाएगा तीन बार जाएगा, तीन का नौ, बचा क्या दो सौ, तीन नाम सत्ताईस, तो x बराबर क्या आ गया आपका उनतालीस, x बराबर आ गया आपका उनतालीस, यानी छठी संख्या क्या आ गई आपकी उनतालीस।
पांचवी संख्या कैसे निकालोगे, उनतालीस में प्लस छः कर दोगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका पैंतालीस, और उनतालीस में पाँच कर दोगे प्लस तो क्या आ जाएगा चवालीस। तो ये आ गई हमारी सातवीं संख्या, पांचवी संख्या और छठी संख्या। अब क्या कह रहा है, पांचवी संख्या और सातवीं संख्या का औसत क्या करना है आपको, ज्ञात करना है। तो जो पांचवी संख्या है आपकी और ये आपकी सातवीं संख्या, इन दोनों का औसत क्या करना है, ज्ञात करना है। तो क्या करोगे, तो पैंतालीस प्लस चवालीस, इन दोनों को जोड़ दोगे और दो से कर दोगे भाग, क्योंकि दो संख्याएं हो रही हैं तो दोनों को आप जोड़ दीजिए। दोनों को जोड़ने पर क्या होगा, पाँच चार नौ, चार और चार आठ, भागे दो कर दीजिए तो कितना आ जाएगा ये चवालीस दशमलव पाँच। ये आ गया आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी। बहुत अच्छा सवाल था, ऐसे सवाल अक्सर एग्जाम में बन जाते हैं। क्या किया हमने, पहले बारह संख्याओं का औसत दिया था आपको बयालीस, और अंतिम यानी ये लास्ट वाली है आपकी, जो लास्ट की पांच संख्याएं दिया था उनका औसत चालीस दिया था, और जो फर्स्ट जो आपके फर्स्ट नंबर दिए थे, फर्स्ट नंबर आपका औसत दिया था चवालीस, और आपको तीन संख्याएं और कह रहा था, कह रहा था कि जो छठवीं संख्या है वो पांचवी संख्या से छः कम है और सातवीं संख्या से छः कम पाँच कम है, सातवीं संख्या से पाँच कम है। तो हमने तीनों संख्याएं मान ली, इसे एक्स मान लिया तो ये पांचवी संख्या से छः कम है यानी आप छः कम है, इसमें से अगर आप एक्स में इसमें से एक्स घटाओगे तो क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, यानी इससे पाँच कम है। तो तीनों संख्याओं को हमने जोड़ दिया, तीनों संख्याओं को क्या कर दिया हमने, प्लस कर दिया, और जो प्लस कर दिया तो इनका average क्या आया था आपका, average आपने निकाला था एक सौ अट्ठाईस बटे तीन। और आपको बताया कि जब हम टोटल निकालते हैं तो टोटल निकालते हैं तो क्या करते हैं, average इंटू नंबर करते हैं। तो average ये है और नंबर ये है, तो टोटल आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस, ग्यारह इसमें से माइनस कर दिया, क्या बचा एक सौ सत्ताईस, तीन का भाग दे दिया, क्या आ गया उनतालीस, उनतालीस आ गया। उनतालीस में x का मान कितना है उनतालीस, उनतालीस में छः जोड़ दिया तो क्या आ गया पैंतालीस, उनतालीस उनतालीस, और ऐसे ही क्या किया उनतालीस में पाँच जोड़ दिया तो क्या आ गया चवालीस। उसने पूछा था हमसे कि पांचवी संख्या और सातवीं संख्या का क्या करना है आपको, average यानी औसत ज्ञात करना है। तो हमने ये पांचवी संख्या जोड़ दी और ये आपकी सातवीं संख्या जोड़ दी, और दो संख्याएं हैं तो दो से भाग कर दिया तो ये average आ गया आपका चवालीस दशमलव पाँच। देखो क्लास अच्छी लगी हो या ना लगी हो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना है, अपने दोस्तों में भेजना है। और आपको रिवीजन, अगर आपसे रिवीजन नहीं होता है तो किसी भी लड़का या बच्चा को पकड़ लो, आप किसी भी बच्चे को पकड़ लो जिसको नहीं आती हो मैथ, उसको पढ़ाने लग जाओ। पढ़ाने से यह होता है कि आपका रिवीजन भी हो जाता है और दूसरे वाले का भी पढ़ा देते हो। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। जय हिंद जय भारत।